Hello dosto, हेलो हेलो, आप सब लोगों को फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ BEST ENCHANTMENTS FOR AXE। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा एक्स में असली में कौन कौन सा एन्चेंटमेंट्स जो लगते हैं, और उसके बाद आप लोगों को बताऊंगा इसका यूज़ क्या होता है, और आखिरी में आप लोगों को बताऊंगा आपको कौन कौन सा एन्चेंटमेंट्स जो है अपने एक्स पर लगाना है। तो वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए जल्दी से जल्दी को वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब कर कर साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना, और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ गया तो लाइक कर दीजिए। आपका एक लाइक जो है मेरे को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है, तो जल्दी से जाओ लाइक कर दो। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा एक्स में कौन कौन सा एन्चेंटमेंट्स जो है लगते हैं। तो जैसे कि आप इधर देख सकते हो, इधर पूरे के पूरे पांच एन्चेंटमेंट्स जो है लगे हैं। मतलब एक एक्स में आप पूरे के पूरे पांच एन्चेंटमेंट्स जो है लग, लगा सकते हैं। और आप देख सकते हो ये पूरे के पूरे हाई लेवल का एन्चेंटमेंट्स हैं। मतलब minecraft में जो भी हाई लेवल का एन्चेंटमेंट्स है, इससे ज़्यादा एक्स को आप हाई लेवल और कर ही नहीं सकते। पूरे के पूरे हाई लेवल एन्चेंटमेंट्स है। आप देख सकते हो एफिशिएंसी फाइव है, मेंडिंग है, अनब्रेकिंग थ्री है, शार्पनेस फाइव है और सिल्क टच भी है। और आप देख सकते हो सबसे पहले आता है एफिशिएंसी फाइव। तो एफिशिएंसी फाइव का यूज़ यही होता है, आपका जो मतलब आप कोई भी लॉक को तोड़ते हैं ना तो उसका जो स्पीड होता है वो बढ़ा देता है। एफिशिएंसी फाइव काफ़ी ज़्यादा स्पीड इसको जो है ना बढ़ा देता है। और मेंडिंग का यूज़ ये होता है कि ये जब मतलब आप कभी भी एक्सपी गेन करते हो ना तो ये रिपेयर होता रहता है, तो यही यूज़ रहता है। और अनब्रेकिंग का ये यूज़ रहता है कि इसका जो ड्यूरेबिलिटी है वो तीन गुना बढ़ा देता है। मतलब नॉर्मली जितना ड्यूरेबिलिटी होता है ना तो वो तीन गुना तक बढ़ा देता है। मतलब अनब्रेकिंग थ्री अगर आपका पिक एक्स में होगा तो उसका जो ड्यूरेबिलिटी है वो बढ़ा देता है। तो उसके बाद आता है शार्पनेस फाइव। तो शार्पनेस फाइव का ये यूज़ होता है कि आपका जो जब भी कोई भी जॉम्बी वगैरह मारेंगे, मतलब कोई किसी को भी अटैक करेंगे ना, तो उसका जो अटैकिंग रेट है आप देख सकते हो नीचे इसका थर्टीन अटैक डैमेज है। मतलब आप देख सकते हो कितना ज़्यादा अटैक रेट होता है। अगर आप नॉर्मल जो भी एक्स को देख सकते हैं, जो भी इसका भी नेदराइट एक्स है, और आपका आप इधर देख सकते हो इसका जो अटैक डैमेज है टेन है। आप इधर देख सकते हो अटैक डैमेज अटैक डैमेज जो है ना टेन है। और आप इधर देख सकते हो इसका जो अटैक डैमेज है वो पूरे के पूरे थर्टीन, अटैक डैमेज थर्टीन है, मतलब तीन आपको बढ़ा देता है। तो दोस्तों आखिरी में आता है सिल्क टच। तो सिल्क टच का ये यूज़ होता है कि आप कभी भी मेलन को तोड़ते हैं ना, तभी आप लोगों को नॉर्मल अगर आप एक्स से तोड़ेंगे तब आप लोगों को लेमन साइज मिलेगा, लेमन स्लाइस मिलेगा। अगर आप सिल्क टच से तोड़ेंगे तब आप लोगों को लेमन मिल जाएगा। तो ये एक यूज़ होता है। और आप लोग कोई भी ब्लॉक तोड़ो वो आप लोगों को कम्प्लीटली मिलेगा, मतलब वो जैसा है वैसा आप लोगों को ब्लॉक जो है मिल जाएगा। यही यूज़ रहता है सिल्क टच का। तो दोस्तों ये पूरे के पूरे पांच एन्चेंटमेंट्स जो है ना नॉर्मली लगते हैं एक्स में। और एक एन्चेंटमेंट है, आप इधर देख सकते हो, इधर भी अनब्रेकिंग थ्री है, एफिशिएंसी फाइव है और फॉर्च्यून थ्री है।
इस पर आप फॉर्च्यून थ्री भी लगा सकते हो, हालांकि इसमें इसका जो है ना ज़्यादा यूज़ नहीं रहता है, आप लोगों को लॉग वगैरह ज़्यादा नहीं मिलता, ये सिर्फ और सिर्फ सैपलिंग्स में काम करता है। मतलब आप कभी भी लीव्स को तोड़ेंगे ना तब आप लोगों को सैपलिंग्स वगैरह मिलेंगे और आप लोगों को ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि सैपलिंग्स का और जो एप्पल्स मिलते हैं उसका भी इसका जो रेटिंग होता है ना, मतलब ज़्यादा गिरने का जो रेटिंग होता है वो बढ़ा देता है और इसी का काम करता है। नॉर्मली इसका फॉर्च्यून थ्री का इतना यूज़ नहीं रहता, आप पिकेक्स से भी तोड़ देंगे ना तभी आप लोगों को उतना ही रेटिंग मिल जाता है। तो दोस्तों अभी आप लोगों को बताऊंगा आपको कौन सा इंजनमेंट जो है ना अपने एक्स पर लगाना है। तो सबसे पहले मैंने दो एक्स आप लोगों को बताया था, एक में फॉर्च्यून थ्री है और एक में सिल्क टच है। आप देख सकते हो इसमें सिल्क टच है, इसमें फॉर्च्यून थ्री है। तो इसका जो है ना अलग अलग यूज़ होता है, तो इसीलिए आप लोगों को ये कभी भी कंबाइंडली नहीं मिलेंगे, मतलब एक एक्स में ये दोनों एंजनमेंट्स जो है कंबाइंडली नहीं मिलेंगे, तो दूसरा दूसरा में मैं ही उसी में ही आप लोगों को मिलेंगे। तो आपको कौन सा एंजनमेंट जो लगाना है आप इधर देख सकते हो, मैंने दूसरा एक्स जो है बनाया है और आप इधर देख सकते हो इसमें सिर्फ एफिशिएंसी फाइव है, मेंडिंग है, अनब्रेकिंग है। आप लोगों को अगर अगर आप लोगों को अटैकिंग का ज़्यादा मतलब अटैक आप ज़्यादा करते हैं एक्स से तब आप शार्पनेस लगा सकते हो, और आप लोगों को सिल्क टच का ज़्यादा यूज़ रहता है तब आप लोग सिल्क टच भी लगा सकते हो, या फिर फॉर्च्यून थ्री का। मेरे हिसाब से जो एक्स का ना आप एफिशिएंसी फाइव और मेंडिंग अनब्रेकिंग यही बेस्ट एंजनमेंट्स है इसका। इससे ज़्यादा आप लोगों को कोई भी एंजनमेंट रखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, इससे आप लोगों को बे, बेकार में ज़्यादा एक्सपी जो है मांगेगा। तो इससे अच्छा आप लोगों को एफिशिएंसी फाइव मेंडिंग अनब्रेकिंग यही बेस्ट एंजनमेंट्स है इसके लिए। आप लोगों को जो है ना एक्स रिपेयर भी हो जाएगा और इसका ड्यूरेबिलिटी ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ जाएगा और इसका जो एफिशिएंसी है जब भी ये लॉक तोड़ता है तो आप लोगों को जल्दी भी तोड़ देगा, एफिशिएंसी भी है, एफिशिएंसी फाइव भी है। तो इससे ज़्यादा एंजनमेंट्स की आप लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगा। मतलब ये दोनों उतना अगर आप यूज़ करेंगे, ज़्यादा एक्स को ही यूज़ करेंगे तब आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगा, वरना मैं स्वॉर्ड को ही यूज़ करता हूँ। तो इसीलिए मेरे लिए जो है ना बेस्ट एंजनमेंट्स यही है। मैं ज़्यादा आप लोगों को यही प्रेफर करूंगा कि एफिशिएंसी फाइव अनब्रेकिंग और मेंडिंग ही बेस्ट बेस्ट एंजनमेंट्स होंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोग को ये वाला वीडियो पसंद आ गई तो लाइक और शेयर कर दीजिए, और आप इस चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर कर साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना। मेरे हिसाब से आप लोगों को पता चल ही गया होगा आप लोगों को एक्स में कौन कौन सा एंजनमेंट जो लगाना है और कितना एंजनमेंट जो है एक्स में लगता है। तो आज का वीडियो में बस इतना ही। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा। अलविदा।